आज मैं आपको ऐसे तीन तरीके बताऊंगा। कितने? तीन तरीके बताऊंगा जिससे आप पास हो सकते हो। और तीसरा वाला ना बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको तो आप भूल कर भी स्किप मत करिएगा। तो ये रहा क्लास ट्वेल्थ biology का Paper 2024 का, जो कि है आपको 29 फरवरी का Paper है, है ना। और आपके मन में यही आ रहा है गुरुजी लास्ट डे है, अब हम कैसे पास हो। तो पास होने के इसमें टिप्स बताएंगे। अब ये आप सोच रहे हैं गुरुजी हम टॉपर बन जाएंगे क्या? बिल्कुल भैया नहीं, टॉपर नहीं बन सकते, लेकिन हाँ एक चीज है कि आप पास हो जाओगे इस वीडियो को देखकर। तो क्या आप पास होना चाहते हो तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को यार लाइक करिए, धमाकेदार तरीके से एक बार आप कमेंट कर दीजिए जो भी आपका क्वारे क्या रहेगा, क्वायरी रहेगा, ठीक है ना। बाकी तो हम तैयारी करवा रहे हैं यार आपके चैनल SKM study पर, तो कोई टेंशन नहीं लेने का गुरुजी, कोई टेंशन नहीं लेने का। ये आपका भैया जीव विज्ञान का क्या है, Paper है। अब इसमें आपको क्या होना है, पास होना है। तो आप 100% क्या हो सकते हैं, पास हो सकते हैं गारंटी के साथ। लेकिन जो मैं आपको तरीका बताने वाला हूं, इस तरीके को आपको क्या करना पड़ेगा भैया, फॉलो करने पड़ेगा। अगर ये आपने टिप्स फॉलो किया तो ये समझ लीजिए कि आप पास हो सकते हैं। अब देखिएगा, सबसे पहला मैं आपको टिप्स बताऊंगा वो आपको दिमाग से स्ट्रांग करेगा। आप बताइए, अगर मैं बोलूं कि आप अ, एक से लेकर 200 तक गिनती सुनाओ या पहाड़ा सुनाओ, 200 तक पहाड़ा सुनाओ, एक से लेकर 200 तक, तो आप बोलेंगे यार एक से लेकर 100 तक हो जाएगा, लेकिन 200 थोड़ा डिफिकल्ट रहेगा हमें, ठीक है। अब मैं आपसे बोलूं एक, एक से लेके 500 तक पहाड़ा सुनाओ, कहोगे यार 200 300 तो याद हो जाएगा 300 तक, लेकिन अब हमें 400 या 500 तक पहाड़ा कैसे याद करें। मतलब सोचिए, जब मैंने 200 का टारगेट दिया तो आपने एक से लेकर 100 तक पहाड़ा सुनाने की कोशिश की कि चलिए हम इतना हम पहाड़ा सुना देंगे, एक मतलब बता रहे हैं, ठीक ना, लेकिन 200 तक नहीं जा पाए। और जब मैंने एक से लेके 500 तक पहाड़ा आपसे बोला तो आपने कहा कि ठीक है गुरुजी हम एक से लेके 200 तक तो सुना लेंगे, लेकिन 300 400 500 जाना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा। मतलब आप गए, अब देखिए अभी तक 200 वाला नहीं टारगेट था, लेकिन अब 200 वाला टारगेट कर लिए। उसी प्रकार जो आपका Paper रहता है ना, ये 70 नंबर का पहली बात रहता ही नहीं है, 70 नंबर का पहली बात रहता ही नहीं है। तो सर कितने नंबर का रहता है? 100 नंबर का रहता है, 100 नंबर का रहता है। कैसे गुरुजी, कैसे गुरुजी? अरे भैया ऐसे कि प्रश्न किसमें रहता है, अथवा में रहता है। जब अथवा में रहता है क्या आप उसका नंबर नहीं जोड़ेंगे क्या? अरे गुरुजी जोड़ेंगे, समझ में आ गया गुरुजी, समझ में आ गया। यानी कि हमारा Paper कितना 70 का नहीं 100 का होता है गुरुजी, और अथवा में जो रहता है उसका भी नंबर हम लोग जोड़ेंगे। बस यही आपको टर्म फॉलो करना है सबसे पहला। और टेंशन नहीं लेना है कि गुरुजी हम फेल हो जाएंगे, रो क्यों रहे हो यार। जितना हम अपने अंदर अपने अंदर मजबूत करेंगे ना, उतना ही ज्यादा हम स्ट्रांग होंगे, और जितना ज्यादा हम स्ट्रांग होंगे उतना ही अच्छा नंबर हम लोग अचीव करेंगे board exam Paper के दौरान। तो अपने आप को अंदर से कमजोर नहीं बनाना यार, मजबूत बनाओ। इतना मजबूत बनाओ कि एक दहाड़ मारो ना तो अगल बगल वालों की चीख निकल जाए, अरे यार ये कहां से शेर आ गया। बस वही आपके अंदर स्ट्रांग फीलिंग होनी चाहिए। उसके बाद देखो यार, कोई नहीं रोक सकता आपको पास कराने से। अब गुरुजी पास होने वाला जो दो तरीका बचा है उसको तो बता दीजिए। पहला तो ठीक है मैं मान लिया, दूसरा क्या है, चलिए सबसे पहले देखिएगा, सबसे पहले आप देखिएगा कि सबसे पहले देखिएगा क्या करना है कि बहुविकल्पी उठाना है। क्या करना है, बहुविकल्पी उठाना है। अब हमारा सत्तर नंबर का Paper है, सत्तर नहीं सौ लेके चलिए, पास मार्क का तेईस नंबर चाहिए, क्योंकि अथवा वाले भी प्रश्न, इसीलिए मैं सौ टारगेट कर रहा हूं। तो अब सौ में तेईस क्या है यार, कुछ भी नहीं है। आंख बंद कर भी लिखोगे तब भी तेईस पा जाओगे, कैसे? चलिए अब मैं आपको टिप्स बताता हूं। यहाँ पे सबसे पहले देखिए बहुविकल्पी में कितने प्रश्न हैं, एक दो हाँ तीन चार और पांच प्रश्न सर जी यहाँ पे हमारे बहुविकल्पी दिए गए हैं, बहुविकल्पी दिए गए हैं, ठीक है, बहुविकल्पी हैं। उसके बाद क्या करेंगे गुरुजी, उसके बाद हम ये करेंगे तुक्का लगाएंगे। क्या लगाएंगे, कुत्ता का लगाएंगे। अगर पांच बहुविकल्पी हैं, पांच में तुक्का लगा दिए का हम लगा दिए, तो गुरुजी कम से कम तुक्के में हमारा क्या रहेगा, कम से कम दो से तीन तो सही हो जाएगा, दो से तीन सही हो जाएगा। अगर एग्जामिनर चाचा ने ध्यान नहीं दिया ना तो क्या करेंगे, जो गलत था उसका भी आंसर वो लिख कर दे देंगे क्या हमें नंबर। कैसे? अब तुक्का का मतलब ये नहीं कि आप क का ये वाला नहीं, ऐसा नहीं करना, बल्कि आपको क्या करना है ना, पूरा प्रश्न ही लिखना है। क्या करना है, जैसे यहाँ पे है एक प्रारूपिक आवृत बीजी परागकोश में लघु बीजाणु धानी की संख्या कितनी होती है। अब मतलब कि जो लघु बीजाणु धानी होता है गुरु जी, उसमें मान लीजिए चार होती है, बस लगा दीजिए। लेकिन आपको सबसे पहले इस प्रश्न को पूरा उतारना है, ये चारों बहुविकल्पी उतारना है, और फिर उसके बाद नीचे आंसर लिखना है, ताकि आपकी copy वहां पे भरी भरी दिखाए। और copy जब भरी रहेगी ना तो नंबर आपको मिलेगा, तो आपको नंबर मिलेगा। इसी प्रकार इसका आप तुक्का लगा दीजिए। अब गुरुजी जीव के लिए सबसे पहले ऐसे सोच लो, जीव के लिए क्या सबसे ज्यादा जरूरी होता है, ऑक्सीजन। गुरुजी जहां पे जीव है ऑक्सीजन लगा दो, बस काम खत्म हुआ गुरुजी। उसके बाद यहाँ पे है कौन सा एंजाइम डीएनए डीएनए को खंडों में तोड़ने का प्रयास करता है गुरुजी, लाइगेज, एंडोन्यूक्लिएज। तो गुरुजी हम तुक्का लगाएंगे, तुक्का में अगर मान लीजिए लाइगेज लगा दिया तो भाई काम हो जाएगा आपका, और वो एक क्या है, राइट आंसर है। लेकिन आप आंसर राइटिंग करते समय ध्यान दीजिएगा, प्रश्न नहीं आ रहा बहुविकल्पी तो आप क्या करिएगा कि आप उसको बाकायदे लिखिएगा। क्या करिएगा आप लोग, बाकायदे उसको लिखिएगा पूरा पूरा, उसके बाद चारों ऑप्शन, फिर नीचे आपको आंसर करके लिखना है। आंसर करके क्या करना है, लिखना है। अगर इस प्रकार से करेंगे तो आपका प्रश्न सही होता चला जाएगा और नंबर आपको मिलता हुआ चला जाएगा। अगर आप क्वेश्चन को छोड़ेंगे तो नंबर कटेगा, लिखेंगे गलत ही लिखेंगे, नंबर आपको ज़रूर से ज़रूर मिलने वाला है, नंबर आपको ज़रूर से ज़रूर मिलने वाला है। अब जैसे निश्चित उत्तरीय प्रश्न है, क्या है निश्चित उत्तरीय प्रश्न है यहाँ पे। जैसे ये बोला है कि एक परिपक्व परागकोश में समाहित कोशिकाओं के नाम लिखे। अब जो परागकण होता है, अब इतना तो आपको पता ही होगा परागकण में क्या क्या होता है गुरुजी। बाह्य त्वचा होती है, मध्य त्वचा होती है, टेपीटम होता है। हाँ लिख डाले। मान लीजिए अब ये नहीं आ रहा है, अब ये नहीं आ रहा है परागकण, काम करिएगा परागकण के बारे में परिभाषा लिख दीजिएगा, इसका आपको परिभाषा लिख देना है। मान लीजिए कोशिका नहीं आ रही तो परिभाषा के बारे में लिखिए। दो नंबर का है तो गिरी हुई हालत में आपको एक नंबर मिलेगा, एग्जामिनर आपको एक नंबर दे देगा। अगर आप क्वेश्चन को छोड़ोगे तो भाई साहब नंबर आपका कटेगा, नंबर आपका कटेगा। तो यहाँ पे अगर ये नहीं आ रहा है, कोशिकाओं के बारे में याद नहीं है, तो काम करिए परागकण के बारे में लिखकर चले आइए, इसकी परिभाषा लिखकर चले आइए। अब ऐसा भी नहीं रहेगा कि आपको सारे प्रश्न नहीं आ रहे होंगे। अरे भैया दो तीन दिन जो लास्ट डे रहता है पढ़ के जाते हैं, कुछ तो याद होगा। 22 तारीख को पेपर हिंदी खत्म है, उसके बाद जीव विज्ञान का है 29 को, कितना गैप मिल रहा है भैया? कम से कम अगर आप देखेंगे तो सात, छह से सात दिन का वक्त मिल रहा है, और ये छह से सात दिन इंपॉर्टेंट है, आप कर लेंगे तो आपका काम हो जाएगा। बहुत ज्यादा आपको परेशान नहीं होना है कि गुरुजी हम परेशान हो जाएँगे, हमें तो आ ही नहीं रहा है, ऐसे नहीं करने का यार। उसके बाद देखिए जैसे यहाँ पे प्रश्न है कि एक किसी एक क्लोनिंग संवाहक नाम लिखे जिसमें गुणसूत्री नियंत्रण के स्वतंत्र रूप से जीवाणु कोशिकाओं के अंदर प्रतिकृति क्षमता होती है। मान लीजिए इसका परिभाषा नहीं आ रहा है तो एक काम करिए गुणसूत्र के बारे में लिख दीजिए, ठीक है ना। जीवाणु क्लोनिंग संवाहक के बारे में आप लिख दीजिए कि क्लोनिंग संवाहक क्या होता है। तो जब चीजें ना आए तो उसका जो टर्म दिया है उसको डिस्क्राइब करना शुरू करिए। बात समझ आ रही है ना? लेकिन प्रश्नों को कभी मत छोड़िएगा। अगर प्रश्नों को छोड़ेंगे तो भी आप फेल हो जाएँगे, आते हुए भी आप फेल हो जाएँगे। प्रश्न को आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, बल्कि एकदम दिमाग को एकदम फ्री करके आपको आंसर लिखकर आना है biology में, biology में। तो ये सब तो आप कर लेंगे, ठीक है ना। इसके बारे में आप ग्राफिक पुटिक प्रक्रिया क्या होती है बस लिखते हुए चले जाना है। अब हम बात करेंगे गुरुजी अगला, अब हम ये जो तीसरा पॉइंट बात करेंगे ना, तीसरा सबसे मोस्ट आईएमपी वाला है पॉइंट, आईएमपी वाला है। अगर आप चाहते हैं वाकई में पास होना तो आप चित्र बनाइए। क्या बनाइए भैया? आप चित्र बनाइए। जितने भी हैं, परिभाषा आए चाहे ना आए, डीएनए का चित्र बनाइए, आरएनए न्यूक्लियाइड का चित्र बनाइए, ठीक है ना, स्टेनले मिलर का चित्र बनाइए, क्योंकि ये भी चित्र है इसमें। तो आप biology में चित्र बनाना शुरू करिए और चित्र बना के उसके बारे में डिस्क्राइब करिए। देखिए भर भर के आपको एग्जाम में नंबर देगा। इसलिए कह रहा था तीसरा तो टिप्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तीसरा टिप्स बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप को biology में पास होना है तो आप चित्र पर फोकस करो। जितना ज्यादा आप चित्र बनाएँगे, जितना ज्यादा आप चित्र बनाएँगे भैया, उतना आपको क्या मिलेगा, नंबर मिलेगा। क्या मिलेगा आपको?
नंबर मिलेगा। जैसे यहाँ पे है, अब ये सब क्या आप नहीं लिख पाएँगे? सविलुप्तता क्या होती है गुरुजी? मतलब कि विलुप्त हो रहे एक प्रकार के जीव। हाँ, मस्तिकी मतलब कि ये बताइए, मस्तिकी मतलब क्या होता है आपका गुरुजी? मछली होता है। क्या होता है गुरुजी? मछली होता है। अब क्या आप मछली के बारे में चार लाइन नहीं लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते। अरे लिख लोगे यार, लिख सकते हो, आपको आता है, केवल आपके अंदर मोटिवेशन की कमी है और वो मोटिवेशन मैं निकालूँगा, टेंशन नहीं लेने का, आपके अंदर से वो मोटिवेशन मैं जगाऊँगा यार, मैं हूँ ना जगाने के लिए, तो आपको चिंता नहीं करना, ये मोटिवेशन मैं आपके अंदर जगाऊँगा, ठीक है ना। अब ये बताइए यहाँ पे जैसे कि चलिए हम यहाँ बात करते हैं लिंग निर्धारण। अब ये बताइए, ये लिंग निर्धारण आपको नहीं पता क्या है, आप नहीं लिख सकते। क्या ड्रग के बारे में नहीं लिख सकते? क्या अल्कोहल, शराब के बारे में नहीं लिख सकते कि शराब के क्या क्या कुप्रभाव होते हैं? आप लिख सकते हो यार, गलत ही लिखो, लेकिन प्रश्नों का अगर आंसर लिख कर आएँगे तो गारंटी हमारी है biology में पास होगे, हंड्रेड परसेंट होगे, कभी फेल नहीं होगे, कभी आप ज़िंदगी में फेल नहीं होगे अगर आप हर एक प्रश्नों का जवाब देते हैं, आंसर लिखते हैं, उसके बारे में लिख कर आते हैं, कुछ भी लिख कर आओ यार, लेकिन लिखो। Biology क्या है जो हमें आसपास दिखाई दे रही है, यही तो biology है यार। आप लोग बेफालतू में परेशान रहते हो। अगर ये जो यहाँ पे तरीका मैंने बताया, अगर ये आप टिप्स फॉलो करते हो तो गारंटी दे रहा हूँ कोई रोक नहीं सकता आपको पास होने से। लिख के ले लो, उनतीस फरवरी के दिन सत्तर में सत्तर छापोगे। कोई बात नहीं, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।